subscribe किजिए TechnoReview चैनल को और बेल आइकन को दबाईए Hindi टेकनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तो कैसे आप लोग TechnoReview में आपका फिर से स्वागा थे और दोस्तो Samsung ने फाइनल लॉँच कर दिया याउसी M30S को जिसमें आता है बहुत ही बड़िया स्पेसिफिकेशन डिस्प्ले कामेरा और एक मैसिव 6000 एमिज की बैटरी बस सोचिए कि इस बार हमारे बैटरी टेस्ट में क्या होने वाला है अभी M30S का जो प्राइस है उसमें हमें दो और फोन देखने को मिल जाता है एक है Realme 5 Pro और दूसरा है Redmi Note 7 Pro और इन दोनों फोन का स्पेसिफिकेशन कामेरा बैटरी हर एक चीज बहुत ही बड़िया है तो बात अभी यह आता है कि इन तीनों में से Realme 5 Pro, Redmi Note 7 Pro, Samsung Galaxy M30S के बीच के सब्सक्राइब अगर आप कोई एक फोन को अभी खड़ाईथना चाहिए तो अब इन तीनों में से कौन सा फोन लेना चाहिए तो चलिये आज जल्ली होत्व जल्ली सुआब इτοल्या और बेलिकरी कर लीजिये चारि को सबसेपेरह मिल जाहा है तो चलिये वीडियो को स्ट करते हैं तो सबसे पहले बात करें तीनों फोन की डिजाइन और डिस्प्ले के बारे में दोस्तों M30S में मिलता है polycarbonate back design इसमें मिलता है तीन कलर्स एक ओपल ब्लाक सैफिर ब्लू और पर्ल वाइट कलर वैसे मिलता है तो यहां पर भी हमें मिलता है polycarbonate back design उसके साथ जो आप देख रहें क्रिस्टल कट डिजाइन दिखने में बहुत ही बड़िया लगता है और यहां बात करें रियल्मी 5 प्रो की तो यहां पर हमें मिलता है तो यहां पर हमें मिलता है ग्लास बोड़ी तो वरल है एक फोन की डिसप्लै और दोस्तो रिल्मी 5 प्रो और नोट 7th में मिलता है 6.3 ऊंछ एसमें क्रिश्प्लेय लाइन तोBen TL, 9ified Ķी एसमने मूसमें मिलता है तो यहें मिलता है IPS LCD डिसप्लेय घाफन 1155 डिसपलेयो रियल्मी 5 फट्रो रियलमी 5 प्रो का एक Pramil थालनेanç, Papachby दिस्प्लेस के लिए और M30S का डिस्प्लेइ अगें सुपर अमुलेड होने के वाज़े से उसमें आपको पंची कलर्स या फिर बेटर कंट्रस्ट देखने को मिल जाएगा नो चली देख लेते हर एक फोन की पर्फोरमेंस तो M30S हमें मिल एक जनस 9611 चिपसेट जो चलता है 10 nm प्रोसेस में और इसमें में मिल दाए 4GB का बेस वेरियंट और जो हाइस वेरियंट है इसमें आपको मिल जाएगा 6GB राम के साथ 128GB स्टोरेज अगर रिल्मी 5 प्रो की बात करे तो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा SNAPDRAGON 712 चिपसेट जो अगें 10 nm प्रोसेस में चलता है और दोस्तो SNAPDRAGON 712 बहुत ही आजकल पॉपुलर चल रहा है स्मार्टफोन में जिसमें आपको बहुत ही बड़िया पर्फॉर्मेंस के साथ पावर सेविंग भी काफियत तक देखने को मिल जाता है और रिल्मी 5 प्रो में भी अगें हमें मिलता है बेस बेरियंट में 4GB RAM के साथ 64GB स्टोरेज और जो हायस्ट बेरियंट है और इसमें आपको मिल जाएगा 8GB RAM के साथ 128GB स्टोरेज अगर बात करें नोट 7 प्रो की तो यहां पर नोट 7 प्रो में हमें मिलता है SNAPDRAGON 675 जो चल जैसे PUBG या फिर भी यूस करते है इस फोन को तो फिर काफी ज्यादा हीटिं होता है इस फोन में तो ओवराल एक्जनस 9611 और SNAPDRAGON 712 का परफोर्मेंस अल्मस्ट इकॉल है और दोस्त हम बहुत ही जल्दी M30S में डीटल परफोर्मेंस तेस्ट करेंगे जिसके बाद आपको एक्जनस 9611 का परफोर्मेंस के बारे में इन डीटल में पता चल जाएगा नचली बात कर लेते कामरेंस के बारे में तो यहां पर M30S में में मिल एक्रिपल कामरा सेटप जिसमें प्राइमरी है 48 Mbps 8 Mbps ultra wide-angle lens 5 Mbps depth sensor और इसके साथ इस पोन में सपोर्ट है 4K recording super slow-mo और साम प्राइमरी है 48 Mbps की और इसके साथ 5 Mbps depth sensing camera सामने के साइड हमें मिलता है 13 Mbps selfie camera now realme 5 pro के बात करें तो यहां पर हमें मिलता है quad camera setup जिसमें और दोना फोन की तरह हमें मिलता है primary camera 48 Mbps उसके साथ 8 Mbps ultra wide-angle lens 2 Mbps depth sensor और जो 4th camera यहां पर हमें देखने को मिलता है जो extra lens वो है 2 Mbps macro sensor वैसे इसमें भी हमें मिलता है 4K recording support और सामने के तरफ हमें मिलता है 16 Mbps selfie camera दोस्तों तीनोई phones में primary camera हमें मिलता है same 48 Mbps की और macro lens को छोड़ के realme or M30s में आपको एकदम same camera setup देखने को मिल जाता है और दोस्तों realme 5 pro में जो macro sensor आपको मिलता है उससे लिए पिक्चर को अगर आप देखे है पिक्चर क्वालिटी उतना अच्छा नहीं यह 2 Mbps macro sensor होने की वज़े से इस macro sensor से लिए macro images में quality आपको एक पसंद नहीं आएगा जी हां आपको एक added option मिलता है macro photography के लिए पर दोस्तों यहां पर आपको एक चीज ध्यान में रखना है कि realme का ultra wide angle lens या फिर macro sensor को आप सिर्फ photography के लिए यूज कर सकते और video recording के time आप सिर्फ primary sensor को यूज कर सकते है ना अगर बात करें इंदी नो फोन की बाटरी और box कर अंदर में मिलता है बानी टी वर्ट की charger बर दोस्तों M3S में ईस मिलता है वो एक डम मैसिव है क्योंगे स्लेक सिक्स थाउसें मेच की बैटरी लिसके साथ box के अंदर हमिलता है 15 वाट की एक चार्जर और 206,000 इमेज के साथ जो सुपर अमुलर डिप्लैप को मिलता है उसके वैसे एक नम सुपर पावर हाउस जैसा फोन होगा साथ जो वुक चरजर आता है उसमें बहुत ही फास्ट चार्जिंग आपको मिलता है पर फिर भी इन माइपिनियन बैटरी के मामले में M30S is a clear winner तो चलिए भी बात कर लेते इन तीनों फोन्स की Android OS या फिर सॉफड़र UI के बारे में तो तीनों में ही आपको मिलता है Android 9 Pie out of the box और तीनों में आपको एक कस्टम स्कीन देखने को मिलता है वैसे M30S चलता है One UI में जिसमें आपको एक फ्लूइड यूजर इंटरफेस देखने को मिल जाता है और Realme 5 Pro में है Color OS 6 जिसमें अगें कुछ एक्स्ट्रा ट्विक से जिससे आप अपने फोन को अपने तरह से कस्टमाइज कर सकते है Note 7 Pro में हमें मिलता है MIUI 10 दोस्तों UI परसनल प्रेफरेंसे पर हर एक में आपको कुछ प्रिइंस्टॉल जंक या फिर ब्लोट वर्स देखने को मिलता है वैसे हर एक ब्लोट वर्स को आप अनिस्टॉल भी कर सकते है पर सिफ MIUI 10 में आपको कुछ UI के अंदर एंड्स भी देखने को मिलता है जो बहुत ही अनॉइंग है और यह चीज आपको Color OS या फिर One UI में देखने को नहीं मिलेगा तो परसनली Realme का Color OS या फिर Xiaomi का MIUI मुझे पसंद नहीं है पर रियल्मी ने कंफर्म कर दिया के रियल्मी 5 प्रो में हमें बहुत ही जल्दी Android 10 का अपडेट मिलने वाला है ना फानली चलिए देख लिए कुछ एक्ट्रा फीचर्स जो हमें इन तीनों फोंस में देखने को मिल जाता है दोस्तों इन तीनों में हमें मिलता है रियर माउंटेड फिंगर पिन स्कैनर उसके साथ तीनों में ही है 3.5 मिलिटे का हेड़फोन जैक USB Type-C पोर्त रियल्मी 5 प्रो और M30S में हमें देखने को मिलता है तो जैसे आपको कौन सा खरीदना चाहिए तो जैसे हमने आर्डे बता है कि तीनों ही फोन में आपको मिल जाता है बेस बेस बेस्बेटें 4GB RAM 64GB स्टोरेज के साथ और तीनों का ही फ्राइस है 13999 तो अभी सवाल यह आता है कि आपको कौन सा फोन लेना चाहिए दोस्तों frankly speaking अगर डिजाइन के बारे में बात करें तो डिजाइन मुझे लगता है कि डिजाइन Realme 5 Pro का सबसे बेटर है इन तीनों में से और इसके साथ इसमें आपको मिलता है Quad Camera Setup जिसमें एक extra Macro Lens आपको मिलता है वैसे अगर आप Macro Lens से ली गई इस Macro Lens को ज्यादा यूज भी नहीं करेंगे वैसे Realme 5 Pro की Snapdragon 712 का पर्फोर्मेंस हमने देखा है बहुत ही बढ़िया है पर इन माइ ओपिनियन एक्जनस 9611 का भी पर्फोर्मेंस आपको अल्मस्ट एकोल लेखने को मिल जाएगा और M30S में उसके साथ आपको मिलता है अल्मस्ट सेम कैमेरा सेट अप सिवाय मैक्रो लेंस के पर उसमें मैसिव 6,000 mAh का बैटरी मिलता है वह बहुत ही बढ़िया होने वाला है क्यूंकि उसमें मिलता है AMOLED डिस्प्ले तो अगर बात करें Redmi Note 7 Pro की तो मैंने सबसे अगर आप Redmi का फोन लेना चाहते है इन तिनों में से अगर आप Redmi Note 7 Pro को सिलट करते है तो आपको वेट करना चाहिए बस एक मैना या फिर कुछ हफते के बाद ही Redmi Note 8 Pro को जिसमें आपको better CPU, Cameras, हर एक चीज आपको better देखने को मिल जाएगा Redmi Note 7 Pro से अगर आपको वेट करना चाहिए और अभी जल्दी से Redmi Note 7 Pro मत खड़िए अगर हम पिछले Note Series लाइन अप को देखते है तो हर एक Redmi Note Series phones में हमने देखा है कि जो price होता है वो budget friendly होता है तो अभी वेट कर लीजिए Note 8 Pro का India launch होने तक और उसके बाद decide कीजिए कि Note 8 Pro या फिर Note 7 Pro दोस्तों ओवरल ये था my opinion पर आप हमें नीचे कमेंस में जरूर बताईए कि Galaxy M30s, Note 7 Pro और Realme 5 Pro के बीच में से आपको क्या लगता है कि कौन सा है सबसे बेडर फोन और दोस्तों यही तच्क्राइब अगर वीडियो पसंद दाए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसके साथ हम इस वीडियो को एंड करते है और मिलते हैं अगले वीडियो में